हेलो दोस्तों, चलिए आज हम लोग क्लास टेन के हिंदी ए का जो सब्जेक्ट है, हिंदी ए वालों के लिए, उसका सेट हम लोग वन को सॉल्व करेंगे, ठीक है। जैसा आपको पता है कि झारखंड बोर्ड की तरफ से प्रथम सावधि परीक्षा जो 2021-22 में होने वाला है, फर्स्ट टर्म का एग्जाम, उसके लिए प्रत्येक सब्जेक्ट के पाँच पाँच सेट मतलब मॉडल प्रश्न पत्र जारी किए गए हैं, ठीक है। तो उन्हीं में से मैं आज सेट वन का जो हिंदी सब्जेक्ट का है, हिंदी ए का है ना, उसको सॉल्व करेंगे सेट वन को, ठीक है। सारा सब्जेक्ट का सॉल्व करेंगे, साइंस का और सोशल साइंस का पूरा कंप्लीट पाँच पाँच सेट का सॉल्व हो चुका है, उसका क्वेश्चन आंसर का डिस्कशन कर चुके हैं, ठीक है। अगर अभी तक आपने नहीं देखा वो वीडियो को तो आप प्लीज़ उस वीडियो को देख लीजिएगा एग्जाम से पहले, ठीक है। तो हम लोग हिंदी का पांच सब सेट है, पांच सेट का चर्चा करेंगे, पहले आज सेट वन का कर लेते हैं, ठीक है। पूर्णांक आपको पता है चालीस मार्क्स का एग्जाम होना है, चालीस क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पे एक मार्क्स दिया जाएगा, ठीक है। समय आपको एग्जाम में डेढ़ घंटा दिया जाएगा, ठीक है। इतना तक क्लियर है। चलिए हम लोग शुरू करते हैं। देखिए हिंदी जो है ना, हिंदी में आपको सबसे पहले जो खंड क है इसमें अपठित बोध है, इसका मतलब इसमें एक गद्यांश आपको दिया रहेगा, ठीक है। और इस गद्यांश को आप बहुत अच्छा से पढ़ना है। अब जरूरी नहीं है कि एग्जाम में इसी गद्यांश से आएगा, ठीक है। गद्यांश आपका कुछ भी हो सकता है। तो गद्यांश उठा कहाँ से रहा है? गद्यांश उठा रहा है आपका जो हिंदी का जो बुक है उस बुक से। तो जो भी सिलेबस के अनुसार जो जो चैप्टर आने वाला है सिलेबस के अनुसार, उसको आप अच्छा से पहले पढ़ लीजिए, उसी से क्वेश्चन वो उठा के देगा, उस गद्यांश को देगा, ठीक है। फिलहाल यहाँ एक गद्यांश जो दिया है बहुत ही अच्छा सा गद्यांश, आप इसको खुद अपने से पढ़ लीजिएगा गद्यांश को, ठीक है। इस गद्यांश से पढ़ने के बाद एक से लेकर पाँच तक, क्वेश्चन नंबर एक से पाँच तक जो क्वेश्चन बनेगा उसका आंसर को हम लोग अभी देख लेते हैं। गद्यांश आप खुद से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। हम लोग सीधा क्वेश्चन आंसर पर चलते हैं। देखिए चलिए तो क्वेश्चन नंबर एक से देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एक में लिखा हम किसके ऋणी हैं, तो आप जब ऊपर पैराग्राफ पढ़िएगा तो आपको खुद समझ में आ जाएगा कि आंसर क्या होगा। तो इसका आंसर फिलहाल हो जाएगा ए नंबर, ठीक है। मातृभूमि के हम लोग क्या है, ऋणी हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर एक हम लोग का कंप्लीट होता है। क्वेश्चन नंबर दो में देखिए लिखा है मनुष्य की श्रेष्ठता की, है ना, मनुष्य की श्रेष्ठता की क्या होगा इसका आंसर, तो इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, गिरकर उठकर बड़े होते हैं, ठीक है, तब वो मनुष्य क्या होते हैं, श्रेष्ठ होते हैं, ठीक है। चलिए तो ये आपका आंसर जो ये आ रहा चार ऑप्शन में से, आप पैराग्राफ जब पढ़िएगा तो अपने आप समझ में आ जाएगा, ठीक है, आंसर आपको दिखेगा सामने। देखिए तो क्वेश्चन नंबर हम लोग तीन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन में लिखा है हमारा भरण पोषण किसके द्वारा होता है, तो हमारा जो भरण पोषण है वो मातृ मतलब धरती माँ के द्वारा दिए गए अन्न से होता है, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थ्री का, ठीक है।
देखिए question number four, question number four में लिखा हुआ है देश की उन्नति के लिए हम क्या करें। अगर देश का उन्नति करवाना है तो हमें क्या करना होगा, ठीक है, ताकि देश का उन्नति हो। तो इसका आंसर हो जाएगा option number D. Option number D को पढ़िए, ये चीज़ आपको पैराग्राफ में मिल जाएगा लिखा हुआ। लिखा है सभी को समता तथा सहृदयता का पाठ पढ़ाएं और खुद से पढ़ें, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका चार था उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। चलिए हम लोग पाँच नंबर को सॉल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर पाँच में लिखा है देश प्रेम क्या है, है ना, आपको बताना है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ये देश प्रेम है, ठीक है। देश के प्रति रीति रिवाजों को निभाना और विभिन्न धर्मों को सम्मान करना, इसी को देश प्रेम कहते हैं, ठीक है। चलिए तो अब देखिए यहाँ फिर एक पैराग्राफ आपको आ जाता है आपके सामने। देखिए क्या लिखा है, प्रस्तुत अब आ जाता है पद्यांश, ठीक है। तो इसमें से आपको ये पद्यांश पढ़ना है पूरा, जिसमें से कुछ स्टार्टिंग का लाइन लिखा हुआ है, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। बहुत प्यारा सा है ये एक पोएम, है ना, आप इसको अच्छा से पढ़ लीजिएगा खुद से, बहुत मज़ा आएगा, ठीक है। देख लीजिए, आप अच्छा से इसको पढ़ लीजिएगा। पढ़ने के बाद इस पैसेज से जो भी क्वेश्चन का आंसर बन पाएगा यहाँ दिया हुआ है। तो पहला यहाँ छः नंबर क्वेश्चन लिखा हुआ है, किससे डर कर नौका पार नहीं होती। तो अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, यानी ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर सेवन में लिखा है नन्ही चींटी दाना लेकर कहाँ चढ़ती हैं। तो इसका आंसर आप पैराग्राफ जब पढ़िएगा तो आपको खुद पे खुद मिल जाएगा इस चार ऑप्शन में से, ठीक है। चलिए तो फिर भी आंसर यहाँ टिक लगा देते हैं, इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, दीवार पर। कहाँ पर चढ़ती है नन्ही चींटी, दीवार पर, ठीक है। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, दीवार पर। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, क्वेश्चन नंबर एट को। सारा पैराग्राफ से ही लिया गया है ये, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट में लिखा है मन का विश्वास रगों में क्या भरता है। जो मन का विश्वास है ना वो रगों में क्या भर देता है, तो वो रगों में हम लोग का साहस भर देता है। तो सबके मन में विश्वास होना बहुत जरूरी है, एकदम रग में क्या भर देता है, साहस ला ला देता है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन में लिखा है सिंधु में डुबकी कौन लगाता है, है ना। सिंधु मतलब एक तरह का नदी। अच्छा ये जो पैराग्राफ पढ़िएगा ना उसमें आपको मिलेगा, ठीक है। देखिए तो इसका सही आंसर हो जाएगा गोता को लगाता, ऑप्शन डी इसका सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, गोताखोर। तो आपको बहुत अच्छा से याद रखना है, ये जो नाइन नंबर क्वेश्चन है इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी गोताखोर, ठीक है। देखिए अब क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन में लिखा है कैसे लोगों की हार नहीं होती, बताइए, है ना। जो कोशिश करता है वैसे लोगों की कभी हार नहीं होती। तो ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर टेन का, ऑप्शन सी, ठीक है, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। क्लियर है यहाँ तक। चलिए तो हम लोग अब व्याकरण को देखते हैं। देखिए व्याकरण लिखा है, खंड ख व्याकरण है, और इसमें ग्यारह नंबर क्वेश्चन लिखा है इनमें से किस वाक्य में अकर्मक क्रिया है, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मोहन सो रहा है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर हम लोग बारह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह में लिखा है कौन सा वाक्य सकर्मक क्रिया का उदाहरण है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, सी रीता खाना खाती है, यानी ऑप्शन सी बारह का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेरह को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह में लिखा है जलज, है ना, जलज का अनेकार्थ नहीं है, आपसे पूछा नहीं है, तो देखिए कमल, मोती, मछली और बादल, इनमें से पूछा कौन नहीं है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। इसको जल से संबंधित नहीं, कमल भी जल से संबंधित है, मोती भी जल से संबंधित होगा, मछली भी जल से संबंधित होगा, लेकिन बादल जो है जल से संबंधित नहीं है ना, इसी का मतलब जलज का अनेकार्थ नहीं है, कौन? बादल। तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर तेरह का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर चौदह में लिखा है दो पदों या शब्दों के मेल से बना तीसरा पद क्या कहलाता है, ठीक है। तो तीसरा पद क्या कहलाता है? तो तीसरा पद आपका समास कहलाता है। जब कभी भी दो या तीन पदों को मिला के एक पद बनाया जाएगा उसे समास कहते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह में लिखा है प्रतिदिन कौन सा समास है ना, प्रतिदिन ये जो शब्द है पूछा ये समास का किस टाइप का समास है, आपको वो बताना है। तो ये एक तरह का अव्ययीभाव समास है, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, अव्ययीभाव। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सोलह को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सोलह में लिखा है नील, नीला है जो कंठ, नीलकंठ है ना, किस समास का विग्रह है, ठीक है। आपको बताना है ये किस समास का विग्रह है, सोलह नंबर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ये बहुव्रीहि, बहुव्रीहि समास का विग्रह है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्रह को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह में लिखा है जब वर्षा होती है तो मोर नाचने लगते हैं, रचना के आधार पर वाक्य का भेद बताइए। रचना के आधार पर आपको क्या बताना है? भेद बताना, ठीक है। तो यहाँ देखिए, यहाँ पर ही बता रहा है जब वर्षा होती है पहले ये आया, फिर आता है मोर नाचने लगता है, इसको जोड़ा गया है, यानी ये मिश्रित में आ जाएगा। इसका मतलब ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, मिश्र वाक्य, ठीक है। देखिए अठारह नंबर क्वेश्चन में लिखा है जिस वाक्य में कर्ता के काम को प्रधानता दी जाती है वहाँ कौन सा वाच्य होता है, ठीक है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, कर्तवाच्य होता है। क्या होता है? कृतिवाच्य होता है। ऑप्शन ए क्वेश्चन नंबर अठारह का जो सही आंसर है वो ऑप्शन ए है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर उन्नीस को देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस में लिखा है बालक चांद, उसका खाली जगह आपको दिया है, देख रहा है, तो क्या होगा? बालक चांद की ओर देख रहा, बालक चांद क्या देख रहा, तो क्या और क्यों और कैसे अगर रहेगा तो लास्ट में क्वेश्चन मार्क रहेगा। क्या रहेगा लास्ट में? अगर यहाँ पर लास्ट में क्वेश्चन मार्क रहे तो आंसर होगा ये तीनों में से कोई भी एक, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन मार्क नहीं है इसलिए आंसर क्या हो जाएगा? Option A, option A answer हो जाएगा। बालक, बालक चांद की ओर देख रहा है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर बीस में लिखा है निम्न में से कौन सा शब्द समुच्चय या बोधक अव्यय शब्द है। देखिए समुच्चय या बोधक मतलब आप ग्रामर जब इंग्लिश में पढ़ते हैं तो उसमें आता है ना कंजक्शन, मतलब क्या जोड़ने का काम करता है, तो समुच्चयवादक भी क्या करने का काम करता है? जोड़ने का।
इसका मतलब हम लोग का आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, अथवा। बोलते हैं ना, है ना, कि आपको अग, आप अगर बस अथवा ट्रेन किससे जाना चाहेंगे, ठीक है, तो अथवा का मतलब या तो बस या तो ट्रेन, ये हो जाता है समुच्चय बोध अवयव शब्द, यानी अथवा इसका सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर बीस का। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस। देखिए अब आ जाता है पाठ्य पुस्तक, है ना, आपका पाठ्य पुस्तक से यहाँ पूछा गया है, तो यहाँ पर ही आपको गद्यांश फिर से दे रखा है, यहाँ से यहाँ तक आपको गद्यांश को ध्यान से पढ़ना है और इस गद्यांश को पढ़ने के बाद इसके इससे कुछ क्वेश्चन बनाएगा, इससे चार ऑप्शन दिया है, तो आपको इसी गद्यांश से ये ऑप्शन बन रहा है। तो हम लोग देखते हैं क्या दिया हुआ, अब गद्यांश को खुद से पढ़ लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इक्कीस में लिखा है इस पद के रचयिता कौन है ना, तो आपको बताना ये जो पद ये कहाँ से एक पोएम से लिया गया है ना, तो आपको किताब में जब पढ़िएगा तो आपको पढ़ते के साथ याद रखना है कि उस चैप्टर का नाम क्या है और उसके रचयिता कौन है, ठीक है। तो ये जो आप पढ़िएगा तो आपको समझ में आ जाएगा बुक में देख के। तो इसके जो रचयिता है वो है सूरदास। इस पोएम के रचयिता कौन है, सूरदास है, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर बाईस में लिखा है गोपियाँ किसकी अन्य भक्त थी, है ना, गोपियाँ किसकी भक्ति, तो गोपियाँ कृष्ण की भक्ति, है ना। देखिए तो ऑप्शन नंबर बीस का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तेईस, क्वेश्चन नंबर तेईस में लिखा है पूरे इन पूरे इनी पात का क्या अर्थ है ना, पूरे इनी पात का आपसे अर्थ पूछा है, तो इसका सही आंसर क्या होगा, तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कमल का पत्ता को ही कहते हैं पूरे इनी पात, ठीक है। क्वेश्चन नंबर चौबीस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर चौबीस में लिखा है गोपियों ने उद्धव के उद्धव के व्यवहार की तुलना किससे की है, ठीक है। तो गोपियों ने उद्धव के व्यवहार की तुलना जो की है वो की है कमल के पत्ते और तेल के मटके से की है, यानी ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर चौबीस का। चलिए हो गया। अब क्वेश्चन नंबर हम लोग पच्चीस को देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर पच्चीस को देखते हैं, ऊपर लिखा हुआ है निम्नलिखित प्रश्नों के सही विकल्प का चयन कीजिए। बोलता है किस महीने में चारों तरफ हरियाली छा जाती है, अट नहीं रही, कविता के आधार पर बताइए। एक कविता है जिसका नाम है, कविता का नाम क्या है, अट नहीं रही, उसके आधार पर आपको बताना है, ठीक है। तो उसके आधार पर क्वेश्चन नंबर जो पच्चीस है उसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए फागुन। किस महीना में, क्वेश्चन नंबर पच्चीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए फागुन के महीना में, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर छब्बीस में लिखा है उत्साह और अट नहीं रही, इन दोनों कविताओं के कवि कौन है ना, आपको कवि का नाम पूछा है और यहाँ दो कविता, एक है उत्साह और एक कविता है अट नहीं रही, ठीक है। इस दोनों कविता का एक ही राइटर है, वो कौन है, ऑप्शन नंबर बी में लिखा हुआ है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, यानी ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर सत्ताईस को देखते हैं जिसमें लिखा है किसकी मुस्कान इतनी मोहक है कि मुर्दे में भी जान डाल दे, है ना। तो ये नन्हे शिशु की मुस्कान का बात कर रहा है, ठीक है, नन्हे शिशु की मुस्कान। इसका मतलब क्वेश्चन नंबर सत्ताईस का सही आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन लिखा हुआ है क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस, फसल कविता के अनुसार बताइए कि फसल किनका बदला हुआ रूप है। फसल जो है वो किनका बदला हुआ रूप है? तो ये सूर्य की किरणों का है। किसका है? सूर्य की किरणों का। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, सूर्य की किरणों का। ठीक है, चलिए तो इस प्रकार क्वेश्चन नंबर 28 का सही आंसर हो गया ऑप्शन सी, सूर्य की किरणों का। चलिए यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग आगे देखते हैं। क्वेश्चन नंबर उनतीस आएगा, लेकिन इससे पहले फिर से आपको क्या दिया हुआ है, फिर से आपको एक गद्यांश दिया है, ये पाठ्य पुस्तक से लिया गया है। ठीक है, आपको पूरा पढ़ना है, देखिएगा ये आपको जब बुक निकालिएगा तो उसमें ये मिल जाएगा। अब इसी से जो क्वेश्चन बन रहा है वो उनतीस नंबर क्वेश्चन में लिखा है, बेटे के मरने पर बाल गोविंद भगत क्या कर रहे थे ना, तो वो गाना गा रहे थे या रो रहे थे या हंस रहे थे या नाच रहे थे, आपको ये पूछा गया है। तो वो उस समय गाना गा रहे थे, क्या कर रहे थे, गाना गा रहे थे। ठीक है, उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर तीस, ये पद जो गद्यांश आपने पढ़ा उसी से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर तीस जो है लिखा है भगत जी का बेटा कैसा था, है ना, तो जो भगत जी का बेटा था वो बहुत ही ज़्यादा सुस्त था। क्या था? सुस्त। और सुस्त लोग को ही क्या बोलते हैं? बोदा। सुस्त लोगों को क्या बोला जाता है? बोदा बोला जाता है। ठीक है, चलिए देखिए क्वेश्चन नंबर इकतीस को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इकतीस में लिखा भगत जी की पतहू कैसी थी, है ना, तो जो भगत जी की पतहू थी वह एक तरह से कैसी थी, तो वह सुभग और सुशील होने के साथ साथ, यानी ये वाला आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, है ना, पूरे प्रतिबंधित थी। इसका मतलब ऑप्शन सी में जो लिखा है वो थर्टी वन का सही आंसर है। हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को देखते हैं, बोदा का क्या अर्थ है, तो अभी अभी हम लोग जाने ना कि बोदा का अर्थ क्या है, तो बोदा का अर्थ होता है कम बुद्धिमत्ता वाला या बहुत आलसी व्यक्ति, है ना, कम बुद्धिमत्ता वाला, इसका सही आंसर हो जाएगा बत्तीस का ऑप्शन डी। अब हम लोग देख लेते हैं आगे क्या आगे लिखा हुआ है कि सही विकल्प का चयन करें। देखिए क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री में लिखा है ये नेताजी का चश्मा जो चैप्टर है ना, अब उसको पढ़ के जाइएगा, उससे गारंटी के साथ क्वेश्चन आएगा। ठीक है, देखिए नेताजी का चश्मा पाठ में पान वाला किस तरह का व्यक्ति था, है ना, आपसे पूछा है पान वाला के बारे में, तो पान वाला जो था एक मोटा हंसमुख और खुशमिजाज व्यक्ति था। ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर चौंतीस को देखते हैं, लिखा है नेताजी का चश्मा पाठ में नेताजी की प्रतिमा किस चीज़ की बनी थी, तो नेताजी की जो प्रतिमा थी वो संगमरमर पत्थर की बनी थी। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। किसका? क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर का, ऑप्शन बी। ठीक है, अगला क्वेश्चन पैंतीस नंबर, पैंतीस नंबर में लिखा है नेताजी की मूर्ति पर चश्मा कौन बदलता था। ये क्वेश्चन एकदम आने का बहुत ज़्यादा चांसेस है, तो ये कैप्टन बदलता था। कौन बदलता था? कैप्टन। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स में लिखा है नेताजी का चश्मा पाठ के लेखक का नाम बताइए। आप इसको जरूर पढ़ के जाइएगा, जो नेताजी का चश्मा पाठ है ना, ये गारंटी है आएगा ही इससे क्वेश्चन। ठीक है, देखिए थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन का आंसर जो है वो हो जाएगा ऑप्शन बी, है ना, स्वयं प्रकाश। कौन? स्वयं प्रकाश इसके लेखक हैं, याद रखना है आपको। ठीक है, चलिए देखिए यहाँ से फिर एक गद्यांश आया, तो टोटल तो आपको पैराग्राफ ही दे रहा है, आपको पढ़ के इसी का आंसर देना है, है ना। तो लिखा हुआ प्रस्तुत गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़कर प्रश्न संख्या सैंतीस से चालीस तक के सही उत्तर का चयन करना, आपको ये खुद से पढ़ना है, है ना, ये बुक से उठाया गया है। ठीक है, अब इससे जो क्वेश्चन बन पाता है उसको यहाँ लिखा गया है, उसका चार ऑप्शन है, आपको सही आंसर ढूंढना है। देखिए तो हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन में लिखा है प्रस्तुत गद्यांश किस पाठ से लिया गया है, ठीक है, आपको पाठ का नाम पूछा गया है। तो ये जो पाठ है वो पाठ है माता का आंचल, ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट में लिखा हुआ लेखक क्या खेलते हैं, तो लेखक जो है ना वो नाटक खेलते हैं, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग उनचालीस नंबर को। उनचालीस नंबर में लिखा है इस गद्यांश में किस मेले की चर्चा की गई है, तो इस गद्यांश में ददरी के मेले की चर्चा की गई है, ठीक है। आप गद्यांश पढ़िएगा, अपने आप आपको दिख जाएगा ददरी का मेला, ठीक है। और आज का आखिरी क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर चालीस, रहरी किसे कहते हैं, रहरी किसे कहते हैं, तो अरहर के दाल को कहते हैं, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक। चलिए तो हम लोग का हिंदी का सेट वन पूरा कंप्लीट हो गया, जो मॉडल सेट था, ठीक है। अब हम लोग सेट टू को सॉल्व करेंगे, ठीक है। चलिए आप अगर मेरे वीडियो पे पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, शेयर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आपका बहुत बहुत धन्यवाद।